एक टपाव गेंज बाउंडरी के बाहाँ क्या गर्मा गरम शुरुवात हुई है पहली गेंज पे ही चौका जड़ दिया उमीद नहीं थी कि कैच हो जाएंगे स्ट्राइकर जा रहे हैं पवेलियन का रास्ता नापते हुए शुरुवाती काम्याबी में फिल्डिंग यूनिट ने काफी मदद थी ये है इनका सर्वोतम शॉट स्क्वेर कार्ट बढ़िया कद्वो का इस्तमाद दोनों बल्ले बाजों ने क्या फुर्टी से दौड लगाई वापस क्रीज की और डाइक लगाई है क्या ये आउट है गेन सिधा विक्टो में लगी नेकिन समय पर पहुँच गए कोई रण आउट नहीं बल्ल बाज ने हलका सा पुश किया और गैप मिला डीप स्क्वेर में दो फिल्डर्स के बीट शानदार तरीके से ड्राइव किया कवस के खेतर में डाइव लगाई और करी कमाई बाउंडरी नहीं मिल पाई ओन साइड कर प्लिक किया इस बार कुछ और रणों के लिए गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर एक अच्छे शॉट का चैन किया ड्राइव कर दिया गेंद को आफ सैट पर फिल्डर्ड ने बाउलर की तरफ देखा और उसकी तरफ गेंद फैकी बाउलर इस मिरने से बहुत निराज ऐसा लगता है रिव्यू के लिए जाएंगे इसे चील की आँखों से देखना पड़ेगा विकी ने पकड़ तो लिया है लेकिन क्या किनारा लगा गेंद पिच के बीचों बीच में से स्विंग हुई लग नहीं रातवे से छोड़ देंगे बाहरी किनारा हो सकता है और यकीन के लिए हमें अल्ट्रा एज का सहरा लेना ही होगा अपील तो बहुत बड़ी और जोरदार थी लेकिन अल्ट्रा एज बिलकुल चुप कोई सवाल नहीं पवेलियन तक जाने का लॉट ओड़ एज खेल दिया है सीधा फील्डर के हाथों में जड़ दिया इसे एक्स्ट्रा कवा की दिशामे जाए अन्यवास को जगा मेली आफसेट का फील्डर से बीच ऐसा लगता है थर्ड अम्पार के लिए जाएंगे बोर्ड पे लक्षण स्पिन का समय आकरमण के लिए आ रहें आफस्पिनर रन भागने की ज़रूरत ही नहीं सही से टाइम नहीं करपाए उचलती कूती छलांग लगाती गेंद गई बाउंडरी के बाहर चार रन मिलेंगे बैक्समेन को दो की बनती है जोडी और तीन की हेड्रिक क्या ये करपाएंगे ये आउस्पित या गया अंपायर द्वारा इस बार डियार इसका विकल्प नहीं लेंगे ये गिरी पारी की पहली विकेट ये क्या जा रहा है यूए फो नहीं बास ऐसा कड़ा मुकाबला जहां दर्शक सीट से हिले तक नहीं दोनों टीमों ने शानदार प्रदर्शन किया लेकिन लख लख वधाईयां विजेताओं को झाल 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 झाल